नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। इस वीडियो में हम लोग आपके साथ MTS, data entry operator, medical laboratory technician और इसके अलावा जो है काउंसलर, lab technician और मेडिकल ऑफिसर की जो भर्तियाँ निकाली गई है इस वक्त ओपन हुई हुई है, उससे रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। तो कैसे आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई करेंगे, कौन कैंडिडेट इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसकी चर्चा अब हम लोग इस वीडियो में करने जा रहे हैं। सबसे पहले पोस्टों की बात करें तो ये BECIL यानी कि broadcast engineering consultant India of limited की तरफ से ये एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है, जिसमें कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की 10 पोस्टों के लिए ये भर्तियां हैं। जिसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैट्रिक पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो सोलह हज़ार छः सौ चौदह रुपये इन्हें पर मंथ दिया जाएगा। प्रेफरेंस जो है एक्सपीरियंस कैंडिडेट को दी जाएगी, लेकिन फ्रेशर भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो वैकेंसी है वो data ENTRY OPERATOR की है, जिसमें छः पोस्टों के लिए भर्तियां होने जा रही है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें प्लस टू पास रखी गई है और टाइपिंग टेस्ट भी साथ में होगा, जिसमें कि आपको थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट जो है कंप्यूटर पे टाइप करने होंगे। कंप्यूटर, इंटरनेट और ईमेल की आपको नॉलेज होनी अनिवार्य रहेगी। बीस हज़ार दो सौ दो रुपये जो है इसमें सैलरी पर मंथ रखी गई है। अगली जो वैकेंसी है वो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन की, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की है, जिसमें चार पोस्टों के लिए भर्तियां होने जा रही है। इसमें आपके पास या तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए एमएलटी में या M L, M L medical laboratory science में या फिर बायोटेक्नोलॉजी में। इक्कीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपया इनको जो है पर मंथ सैलरी दी जाएगी। इंटरेस्टेड या एलिजिबल जो कैंडिडेट हैं वो W W B E C I L dot com से जाके जो है इनके ऑफिशियल वेबसाइट से इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की जो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट होगी वो ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेईस होगी। How to apply में इनकी तरफ से कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई है, जिसको आप रीड कर सकते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो है आपको रिक्वायर्ड होंगे अप्लाई करने से पहले। और फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो जनरल के लिए eight hundred eighty five rupees, O B C के लिए भी सेम, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ इकतीस रुपये, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ सौ पचासी, वुमेन के लिए भी आठ सौ पचासी और ई डब्ल्यू एस या फिजिकल हैंडीकैप के लिए पाँच सौ इकतीस रुपया इसमें जो है फ़ीस रहेगी। और इसकी जो रिक्रूटमेंट है वो हरियाणा के एम्स जो झज्जर में है वहाँ पे होगी। तो ये BECIL की तरफ से एम्स झज्जर की वैकेंसीज जो है निकाली गई थी। अगले अपडेट की तरफ चलें तो अगला जो अपडेट है ये डिस्ट्रिक्ट एड कंट्रोल सोसाइटी, ये भी झज्जर की हरियाणा में वैकेंसीज निकाली गई है, उससे रिलेटेड अपडेट रहेगा। इसमें जो है मेडिकल ऑफिसर की एक पोस्ट जिसके लिए M B B S candidate apply कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो सेवेंटी रहेगी, उनको जो है seventy two thousand per month salary दी जाएगी। इसके लिए जो वॉक इन इंटरव्यू है वो टेंथ ऑफ एवरी मंथ होगी जब तक जो है इनको कैंडिडेट्स की कैंडिडेट्स नहीं मिल जाता इस पोस्ट के लिए। अगली जो वैकेंसी है वो lab technician की पोस्ट के लिए रहेगी, जिसमें एससी की एक और एक जनरल की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसमें जो है 20 जनवरी 2023 को रिटन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 42 साल के व्यक्ति अप्लाई कर सकते हैं। और इनके पास क्वालिफिकेशन की बात करें या तो बीएससी हो, मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस और या फिर डिप्लोमा हो डीएमएलटी, तो इसके लिए जो है उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना अनिवार्य रहेगा। और काउंसलर की भी एक पोस्ट निकली है जो कि सीएससी झज्जर में भरी जानी है। इसके लिए भी आप क्वालिफिकेशन जो है इस वक्त स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इनमें से भी जो आपके पास या तो पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री हो या डिप्लोमा हो साइकोलॉजी में, सोशल वर्क में, सोशोलॉजी में, नर्सिंग में, किसी भी प्रकार कैटेगरी में इनमें से आपके पास डिग्री या डिप्लोमा है और साथ में एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपके पास ग्रेजुएशन हो साइकोलॉजी सोशल वर्क में तो तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना अनिवार्य रहेगा। पोस्ट ग्रेजुएशन है तो एक साल का एक्सपीरियंस। और इसमें जो सैलरी दी जाएगी काउंसलर को वो इक्कीस थाउजेंड पर मंथ दी जाएगी। तो ये हमारा अपडेट था दोस्तों। इसके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो तेरह जनवरी 2023 रखी गई है। किसी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए जो है आप इनकी official website district AIDS control society Jhajjar करके गूगल में सर्च कर सकते हैं। वहाँ से आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से इसकी कंप्लीट पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जैसे कुछ और जॉब अपडेट मिलेंगे हम लोग आपको उनसे भी अपडेट करवाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching Himindia education.